नमस्कार दोस्तों, मैं rajendra mandloi फिर से आपके सामने नया वीडियो लेकर आया हूँ। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम संविदा शिक्षक वर्ग 3 की तैयारी कर रहे हैं और इसमें हम अभी फ़िलहाल पेडागोजी के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस, साथ में 30 क्वेश्चंस का प्रैक्टिस सेट भी आपके लिए हमने कल प्रोवाइड किया था। तो आप हमारे इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, कलीग्स को इंसिस्ट कीजिएगा कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि सब्सक्राइब करने से वो अपनी तैयारी घर बैठे ही बहुत आसानी से और बहुत अच्छे से कर सकते हैं। दूसरी बात ये बता दें कि यदि आप नए व्यूअर्स हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद में आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो प्लेलिस्ट में वहाँ पर आपको संविदा शिक्षक वर्ग 3 के बहुत सारे वीडियो मिलेंगे, जिसमें इंग्लिश और हिंदी को हमने कवर किया है। इंग्लिश के कम से कम 50 से 60 वीडियोस वहाँ पर आपको मिलेंगे, ठीक है, जिसमें ग्रामेटिकल पोर्शन, पेडागोजी और क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए प्रैक्टिस सेट भी हमने प्रोवाइड किए हुए हैं। साथ ही एक और प्लेलिस्ट मिलेगी जो हिंदी के लिए है, है ना, तो उसमें आप वन लाइनर क्वेश्चंस हिंदी वाले भी आप देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। pedagogyEnglish, pedagogy मीन्स शिक्षा शास्त्र। पहला क्वेश्चन है, which of the following is oblique are character characteristics of language. ठीक है, तो इसका आंसर होगा language is structural system and language is unique system. ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 2 की ओर चलें। क्वेश्चन नंबर 2 है primary functions of language are, मतलब भाषा के प्राइमरी मतलब प्राथमिक फंक्शंस क्या हैं। तो देखिए, expression of feeling, meaning, communication and thinking to control over other people as language is social act. ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर चलें तो क्वेश्चन नंबर थर्ड है command over language gives a feeling of. यदि हमें किसी लैंग्वेज पर कमांड है तो हमें क्या देगा वो? Confidence, satisfaction, security, none of these. तो option number D none of these इसका आंसर सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 4 की ओर चलें, when a language is learned naturally and without any systematic practice then it is called. यदि भाषा जो है वह प्राकृतिक रूप से सीखी जाए और बिना सिस्टमेटिक प्रैक्टिस के यदि सीखी जाती है तो उस प्रकार की भाषा को जो हमने सीखा है उस तरीके को क्या कहेंगे, तो उसको कहेंगे एक्विजिशन। ठीक है, इसका अर्थ होता है अर्जित करना। क्या अर्थ होता है? अर्जित करना। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फाइव है, the way through which the art of using skill and practice is given to learn it then it called, तो इसको कहते हैं लर्निंग। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, इससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि हमारे चैनल के माध्यम से कक्षा बारहवीं और दसवीं की भी हम तैयारी करा रहे हैं, जिसमें सभी आपके जो पेपर्स हैं उन सारे पेपर्स को हम उसके लिए important questions, model question paper हम प्रोवाइड करा रहे हैं। साथ में कक्षा नवीं से लगाकर बारहवीं तक के जितने भी पेपर हुए हैं उन सारे पेपर्स को हमने एनालिसिस किया है, उनका सॉल्यूशन हमने प्लेलिस्ट बनाकर डाल दिया है। तो आपके भाई बहन, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, कलीग्स जो भी हैं उनके पास हमारे इन वीडियोस को, हमारे इस चैनल को शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि वह भी इसका लाभ ले सकें। ठीक है दोस्तों, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स की शुरुआत करते हैं। Which one is the theory based on habit formation that says that human or any creature gives response due to stimulates और ह्यूमन लर्न ड्यू टू स्टिमुलेट्स, तो इसका होगा क्लासिकल कंडीशनिंग। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन, एक चीज़ और मैं ज़रूर आपको बताऊंगा कि ये जो पेडागोजी के जितने भी क्वेश्चंस हम देख रहे हैं या जिनको जितने को भी हम डिस्कस कर रहे हैं, तो ये सारे क्वेश्चंस चाहे वो कोई सी भी जो टीचिंग की जो एग्ज़ाम होती है, चाहे वो सी टी ई टी ले लो आप, चाहे एमपी की जो जैसे grade first grade second last year हुई थी, इस प्रकार की जितनी भी एग्ज़ाम्स होती हैं उन सारी एग्ज़ाम्स में फ्रिक्वेंटली जो पूछे जाते क्वेश्चन है वो है, जैसे आर पी एस सी सुना होगा आपने, राजस्थान पी एस सी टीचिंग के लिए वहाँ प्रतिवर्ष एग्ज़ाम होती है, तो वहाँ से भी उस प्रकार के क्वेश्चन से मैं लेवल वाले क्वेश्चन ही आपके लिए लेकर आया हूँ पेडागोजी के, तो आप इन क्वेश्चंस को नोट कर लीजिएगा और अच्छे से इनको पढ़ लीजिएगा, है ना। क्वेश्चन नंबर सेवन है, which one of the following not one of the stage of learning, उसको बोलते हैं एडोप्टेशन। क्वेश्चन नंबर एट है, the aim is that the child should learn to do the statement fits to which of the following stage, इसको बोलते हैं फ्लुएंसी, मतलब धारा प्रवाह। क्वेश्चन नंबर नाइन है, effective instructors teach students strategies using minimal response, recognizing scripts and using language to talk about language. These strategies help students learn to speak. Question number last question है आज के इस वीडियो का, तो इस क्वेश्चन को हम देखते हैं। Teaching aids such as charts, maps, pictures and drawings should be used by teachers as they, जैसे क्लासरूम में टीचर अलग-अलग जो सोर्सेस हैं उनका प्रयोग करते हैं, जैसे चार्ट है, नक्शे हैं, चित्र हैं, ड्राइंग्स हैं, जो पेंटिंग है, उससे उस समय टीचर किस रूप में रहते हैं, तो वो मोटिवेटिव फॉर फर्दर प्रिपरेशन, मतलब वो इसलिए इसका प्रयोग करते हैं ताकि वो आगे की तैयारी बच्चों को करवा सकें, मोटिवेट कर सकें। ठीक है दोस्तों, तो ये पेडागोजी की हमारी आज की छठी क्लास थी। पिछले वीडियो, पिछले पांच वीडियो हमने पेडागोजी के आपके लिए प्रोवाइड किए हैं, आप उन वीडियोस को भी देखिएगा। हमारे इस चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। प्लेलिस्ट में जाकर संविदा शिक्षक वर्ग 3 इंग्लिश की जो प्लेलिस्ट है उस प्लेलिस्ट में जाकर अभी तक के जितने भी वीडियोस हमने डाले हैं इंग्लिश के आपको 50 से 60 वीडियोस मिलेंगे, तो उन वीडियोस को आप देखें। घर पर रहें, सुरक्षित रहें, घर पर रहकर तैयारी करें, अपना ध्यान रखें और अपने परिवार के सदस्यों का ध्यान रखें। Thank you very much for watching. Stay home, stay safe and please take care of yourself.